नमस्कार, आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं aam pana. गर्मियों के इस मौसम में aam pana आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। तो देखते हैं कि aam pana कैसे बना सकते हैं। इसके लिए मैंने ये कच्चे आम लिए हैं, जो कि बड़े वाले दो कच्चे आम हैं जिनका छिलका उतार लिया है और इन्हें मैंने बारीक टुकड़ों में काट लिया है, गुठली भी इनकी अलग कर ली है। यह काली मिर्च है, यह नमक है, काला नमक, अदरक जिसे अच्छे से कूटा हुआ है, सौंफ इसे भी बारीक किया हुआ है और भुना हुआ जीरा है। और एक बाउल में हमने चीनी ली है, तो हाफ बाउल चीनी का होगा। तो बनाते हैं aam pana. सबसे पहले एक गिलास पानी लिया है और पानी के अंदर हम ये कच्चे आम डाल देंगे और इसे हम ढककर कुछ देर के लिए पकाएंगे। इनको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता, तीन या चार मिनट में यह पककर तैयार हो जाते हैं। तो aam pana बनाना बहुत ही आसान है और यह स्वास्थ्य के लिए भी बेहद लाभकारी है। गर्मी के इस मौसम में आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए अच्छे से ये पक चुके हैं। अब इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। तो पाँच मिनट बाद हम इसे छलनी से छान लेंगे। अच्छे से इसे मैश कर लेते हैं और अब इसे मिक्स कर दिया है। अब इसके अंदर हाफ बाउल चीनी डालेंगे, भुना हुआ जीरा, सौंफ एक चम्मच है, जीरा भी एक चम्मच था, कुटी हुई अदरक, काली मिर्च एक चम्मच और नमक यह भी एक चम्मच। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, मिला लेना है, जिससे कि चीनी और जितने भी हमने इसमें मसाले डाले वो सब अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब कांच का एक जार लेंगे और छोटी वाली छलनी से हम इसे अच्छे से छान लेंगे। इसे हम पंद्रह बीस दिन तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी बच्चे या बड़े धूप से आए तो हम इसे फ्रिज से निकाल कर इस तरीके से ग्लास में डालकर सर्व कर सकते हैं। बस करना क्या है, हाफ ग्लास हमें इस पना का लेना है, यह भी ठंडा है, और इसको बाकी का हम पानी डालकर इसको पूरा करेंगे। बाकी का बचा हुआ आप इसी तरीके से फ्रिज में दोबारा रख सकते हैं, इसको स्टोर कर सकते हैं। जितना आपको काम में लेना है उतना आप इसे काम में ले सकते हैं। इसमें हमने चीनी की और सबकी क्वांटिटी ज़्यादा रखी थी।
तो ये देखिए पूरे हाफ हाफ ग्लास बना के हो चुके हैं। अब इसमें हम ठंडा ठंडा पानी मिला देते हैं और साथ में अच्छे से क्रश किया हुआ पुदीना और ताज़ा पुदीने की कुछ पत्तियाँ दोनों इसमें रख देंगे। अच्छे से चम्मच से इसे मिक्स कर देंगे। तो गर्मी के इस मौसम में यह aam pana आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। बस इसे मिक्स करना है। आप चाहें तो आइस क्यूब भी डाल सकते हैं, बच्चों को भी यह बड़ा टेस्टी लगेगा। बाकी का बचा हुआ आप फ्रिज में इसी तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं। अगर यह recipe आपको पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में इस recipe को ट्राई करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलिएगा, जिससे कि जब भी मैं वीडियो डालूंगी आप उसका नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त कर सकेंगे।